किसान साथियों नमस्कार। ये जो है हमारी पड़ोसी का खेत है और इन्होंने जो है अपने खेत में MTU 1010 धान की वैरायटी लगाया है, मतलब एक हज़ार दस धान की वैरायटी लगाया है, जो एक उन्नत किस्म है और बहुत पुराना वैरायटी है। किसान इसे जो है जल्दी पक के तैयार हो जाती है और दूसरा इसकी जो दाने हैं वो बहुत वज़न आते हैं, इसलिए लगाना पसंद करते हैं। और सबसे ज़्यादा तो जल्दी पक के तैयार हो जाती है, इसलिए ही लगाते हैं। इनमें जो है फसल मैनेजमेंट की जो खर्चा है बहुत काफ़ी कम आती है। और देख पा रहे हैं इनकी जो फसल है बहुत घना है और इसमें कंसे बहुत कम ही कंसे हैं और हाइट भी अच्छी खासी है। ये जो है ये किसान जो है बहुत बेहतरीन तरीके से खेती करते हैं, क्योंकि हमारी पड़ोसी है तो हम हर टाइम इनके खेत को देखते रहते हैं, इनकी मैनेजमेंट को देखते रहते हैं, तो ज़बरदस्त तरीके से ये अपने फसल का मैनेजमेंट करते हैं। और अब देख पा रहे हैं इनकी फसल को, कंसे काफ़ी कम है, बहुत घना धान है, बीमारी तो नहीं है इसमें। और ये MTU 1010 धान की वैरायटी है। अब इसके मुकाबले हम हमारे जो ये, ये वाला ऊपर के खेत में, ये इधर से ये हमारा खेत है सब, तो मैं भी MTU 1010 इन सभी जो खेत है इनमें MTU 1010 अगले साल लगाया था रबी में। इस बार उसको चेंज करके मैंने इसमें मंजू Gold लगा लिया है। अब मंजू Gold तो एक रिसर्च वैरायटी है और ये भी MTU 1010 के ही हिसाब से 110 दिनों में पक के तैयार हो जाती है। अब MTU 1010 के मुकाबले ये कितना आपको बेहतरीन लाभ दे सकती है जो मंजू Gold धान की वैरायटी है, तो इसके बारे में ज़रा डिस्कस कर लेते हैं। हमारा जो पड़ोसी किसान है उसकी जो फसल मैनेजमेंट है बहुत ज़बरदस्त रहती है, लेकिन फसल मैनेजमेंट ही एक अच्छी उत्पादन के लिए ज़रूरी है। आप जैसे एक अच्छी उत्पादन लेना चाहते हैं तो आपकी जो किस्म है, जो बीज की किस्म है, कि वो उन्नत किस्म है कि एक संशोधित धान है, इस पर भी डिपेंड करता है। ये मुझे जो है इन दोनों फसलों को देख के कंपैरिजन पता चल रहा है। अब देख पा रहे हैं ये हमारी मंजू धान की वैरायटी है, जिस जो हम अगले साल इसमें MTU 1010 लगाते थे। वही बता रहा हूँ, जल्दी पक के तैयार हो जाता है और पानी की थोड़ी समस्या जो गर्मी में जो है वाटर लेवल जो डाउन हो जाता है, इस कारण जो है हम लोग MTU 1010 लगाते थे। लेकिन इस बार जो सेम अवधि की धान है करके इस बार जो मैंने इसमें मंजू Gold लगा दिया है। अब इसमें आप देख पा रहे होंगे मेरे मंजू Gold, इसमें जो है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, लगभग आठ से नौ, दस मतलब प्रति पौधे पाँच कन से तो है ही हैं और कहीं पर दस बारह भी हैं, मगर मिनिमम जो है पाँच कन से प्रति पौधे में है। और देख पा रहे हैं हमने जो है तीस किलो की बुआई की थी। जैसे कि मैं इसके पहले वीडियो में बता चुका हूँ कि मैं तीस से पैंतीस किलो प्रति एकड़ रबी में धान की बुआई करता हूँ। और इसकी जो है हाइट की बात करूँ तो ये MTU 1010 से थोड़ा ज़्यादा हाइट है। और इनकी जो है झंडा पट्टे की बात करूँ या तो फिर इसके पत्तियों की बात करूँ तो इसकी पत्तियाँ जो है बहुत चौड़ी पत्तियाँ हैं। मतलब चौड़ी पत्तियाँ हैं मतलब इससे हम लोग अनु आ, अनुभव कर सकते हैं एक कि जो है MTU 1010 से की जो बालियाँ होती है उससे जो है ये ज़्यादा बेहतरीन बालियाँ इसकी लंबी ज़्यादा आएगी। और ये हमारा मानना है। क्यों? और क्योंकि जिसकी जिस पौधे की जो है पत्ते जो मोटे होते हैं तो उनको जो भी पोषक तत्व है या सूर्य की जो किरणें हैं, जो प्रकाश संश्लेषण है, वो बहुत तेज़ी से ग्रहण कर लेते हैं और जल्दी उनको पोषक तत्वों की कमी नहीं होती। इसलिए जो धान की बालियाँ जो है बहुत बेहतरीन आती है, निचले तक पकती है और उसमें उत्पादन काफ़ी अच्छा मिलती है। MTU 1010 जो है वो एक उन्नत किस्म है और मंजू Gold एक रिसर्च वैरायटी है रियल एग्री की। दोनों की अवधि को बात करें तो लगभग सेमी अवधि की है। हाइट इसकी थोड़ा अधिक है, एक हज़ार दस की हाइट थोड़ा कम है। और वहीं दोनों का जो है देखें, अंतर देखें दोनों में, तो मेरे को जो है एक हज़ार दस के तुलना में, जो कि काफ़ी पुराना वैरायटी है लेकिन फिर भी किसान लगाते हैं, तो अगर आप एक हज़ार दस लगाकर जो है कुछ उसके जगह में कुछ नई वैरायटी देख रहे हैं, नई वैरायटी खोज रहे हैं, तो उसके जगह पे आप जो है मंजू Gold लगा सकते हैं। ये धान जो है एक रिसर्च धान है तो ये थोड़ा महंगा पड़ता है, लेकिन अब जैसे एक बार ख़रीद लें तो हर साल उसका अब जैसे यूज़ करके अच्छा से आप उसको हर साल लगा सकते हैं मंजू Gold को, और इससे जो है आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा लाभ मिलेगा। इसमें हमने जो है दूसरी खाद का जो पूरा शेड्यूल कंप्लीट हो चुका है और अब धान में जो है पूरा इसका जो है नाइट्रोजन ख़त्म हो गया है और ये फिर से जो है इसमें हमको यूरिया डालनी पड़ेगी, तब ये धान जो है अब गभोत की अवस्था में लगभग आने ही वाली है। तो इसमें जो है हल्का हल्का यूरिया प्रति एकड़ दस किलो के हिसाब से मिल जाएगा, तो ये इसके लिए बहुत अच्छा बेनिफिट होगा। तो ये मंजू Gold धान की वैरायटी है। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि आप जिस खेत में जो है MTU 1010 की बुआई करते हैं और उससे संतुष्ट नहीं हैं, असंतुष्ट हैं, तो उसके जगह में एक बार आप जो है रियल एग्री का जो है मंजू Gold धान लगा के देखिए, वो ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस देगा उस खेत में आपको, और बाकी फसल अवधि सेम रहेगी। और सुना हूँ कि उत्पादन भी इसकी बहुत अच्छी आती है, क्योंकि इस वैरायटी को मैंने पहली बार यूज़ किया है, तो इसकी उत्पादन देख के अगले वीडियो में आपको इसके पूरे उत्पादन के बारे में अलग से एक वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। इधर देखेंगे तो ये हमारा वेधा सीड्स का वेधा टेन वेराइटी है, जो भी काफ़ी अच्छी वैरायटी है। फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कर लीजिएगा तथा जिससे आपको और तथा चैनल के बेल नोटिफिकेशन को भी दबा दीजिएगा, जिससे आने वाले वीडियो का आपको नोटिफिकेशन जल्दी मिल जाएगी। फिलहाल धन्यवाद। जय जवान जय किसान।